बिकानेर के व्यस्नों मंदिर में इन दिनों 18 फीट उचाश शेवलिंग अगरेशन का केंदर बना हुआ है। इसे गुजरात के आठ पंडितों ने मिलकर सवाल लाग पंच मुखी रुदराग से त्यार किया। सावन मास समाफ्थ होने के साथ ही ये सभी रुदराग सर्दानों में वित्रित किये जाएंगे। गुजरात के आठ पंडित पिछले दिनों बिकानेर आए और व्यस्नों मंदिर में शेवलिंग बनाने की इक्चा जताई। इस पर मंदिर परसासर ने अनुमती दे दी। मंदिर के मुखे दवार पर वापी गुजरात से आए पंडितों ने सिवलिंग बनाने का काम सुरू किया। और आठ दिन में इसे त्यार कर दिया। सावन मास से पहले ही सिवलिंग बना कर त्यार हो गया। 18 फिट उचा सिवलिंग पर जल दारा से अभिशे करने के लिए वकाईदा लोह की शीडिया लगाई गई है। तीन पंडित हर व्यक्त यहां जल अभिशे करते समय मंत्रों चाड़न करते है। पूरे स्रावन हम एसा अनुष्टान रखते हैं। सवालाख रुदराक्ष यह अद्बुत शिवलिंग मना है। तेरा फिट है और पूरे स्रावन इसका अनुष्टान होगा। सभी भक्त भावी भक्त जनों यहां आकर जल चड़ा सकते हैं। पूजा कर सकते हैं। इसके अलावा यहां प्राता पुजन भी होता है, रुदराविश्यक कर्म भी होता है। जो कोई भी लोग यहां आकर जल चड़ाना चाहें, वो चड़ा सकते हैं। सारे रुदराक्ष फिर सभी भक्त जनों में बाटे जाएंगे। प्रसाद के स्वरूप में पंचमुखे रुदराक्ष से सवालाख रुदराक्ष भी भक्त जनों में यह बाटे जाने वाल है। ऐसा हर स्रावन में हम पूरा महिन अनुष्ठान करते हैं। इस बार विकानेर में ऐसा अद्बुत कार्यकरम होगा है। हमने पेले पूरा में किया है, सुरत में किया है, वापी में किया है, सतरह में किया है। हिद्राबद में हमारा ऐसा कार्यकरम हो चुका है, अनुष्ठान हो चुका है, अब यह बिकानेर में बना है। हम यह 5-6 साल हो गए हमरा ट्रस्ट यह चलाता है यह कार्य करम करता है अनुस्टान चलाता है